फिर खुले दिल से कर दी हिंदुस्तान की तारीख और सम्मान में कह दिया ऐसा शब जिससे कईयों को लगेगी मिर्ची इर्फान पठान के बेटे और भतीजे को खास तोर पर मिला था ये स्पेशल मौका तस्वीरों को शेयर कर पठान साहब ने लूट ली मैफिल देश का एक तबका ऐसा है जिसको लेकर अक्सर सवाल खड़े होते हैं अक्सर उनकी वफादारी को कटगरे में खड़ा कर दिया जाता है लेकिन एर्फान पठान जैसे लोग भी इसी तबके से आते हैं जो देश की शान में चार चांद लगा देते हैं और भूल कर भी कुछ ऐसा नहीं बोलते जिससे विवाद हो बलकि जब भी मौका मिलता है हिंदुस्तान का सिर्फ फखर से उचा कर देते हैं अब मिस्टर पठान के बेटे और भतीजे को जब एक बड़ा मौका मिला तो इर्फान ने तस्वीरों को तो साजा किया ही साथ ही हिंदुस्तान की तारीफों में कुछ ऐसा कह दिया कि किसी ने तो उने सलाम पेश किया और किसी ने उनके उपर सवाल खड़े कर दिये और सवाल उठाने वाले भी उनी के समस से आते हैं इर्फान पठान ने जो भी सोशल मीडिया पर इस मौके को लेकर कहा पहले वो बताते हैं और फिर बताते हैं कि आखिर ऐसा क्या हुआ जो इर्फान ने एतनी बड़ी बात कहती इर्फान पठान ने बेटे इमरान और भतीजे आयान और रायान की तस्वीर को साजा करते हुए कहा कि अपने बेटे और भतीजे को राश्रगान में देश के लिए गर्व के साथ हाथ उठा कर गाते हुए देखा तो बहुत अच्छा लगा ये कभी न भूलने बाला पल है इसके लिए आई सी सी और बेटे लिए आई सी सी और बेटे बाला पल है